हहलों कब कर गयों कोरेंगे यह हमारी सब्सक्राइस कि सहंद को संबल इसेjamin वीडियो है जिसमें हम इस टोपिक्स को पर है कि सबसे पहले कि अजॉप्शन यम्गी एड्रजॉप्श यह बार क्या होता है एड्जोप्शन आइसोथर्म कुछ नमेरिकल्स देखेंगे एंड एप्लिकेशन ओफ एड्जोप्शन ओके होफसो आप पहली वीडियो में एड्जोप्शन स्टड़ी कर चुके जिसने पहली वीडियो नहीं देखी है वो देख लिजी एबीजी केमेस्ट्री वर्ल्ड सर्फेस ट्रिपल जीरो वर्ल्ड सर्च किजिए आपको पहली वीडियो अच्छे से स्टड़ी के लिए वीडियो को एंड तक अवश्य देखेंगे योटि के इसक्राइब आट जो ऺफसर सिर्फ पे हैं ट्रोड थी ख gute का मेंटल सर्फेस है यत्वार जो दो मीडिएम को अलग करती है उसे कहते हैं सरफेस या इंटरफेस अब वो फिनोमना जिसमें किसी सबस्टांस की इंटरफेस पे कोई भी पार्टिकल्स गैस कोई सुलूट आके एडजोर्ब हो जाता है रिटेन हो जाता है इस फिनोमना कहते है एडजोर्ब सन अब जो सबस्टांस आके एडजोर्ब होता है उसे एडजोर्बेट कहते है जिस सबस्टांस के उपर एडजोर्ब होता है उसे एडजोर्बेट कहते है ठीक है आज हम पढ़ेंगे एडजोर्प्शन आइसो बार तो बनी एट्छरोप्शन पार क्या है उससे पहले ट्रम समच ले X by M एक नूमेरिकल ट्रम है X by M इसे कहते हैं यह क्या ऑफ़तु है वही extent of एट्छोप्शन extent of एट्छोप्शन या आप इसको इस भार से भी लिंग कर सकते हैं कि that is rate of आप समझ लेंगे उस टाइम पे कि है एक स्टेंट ओफ इड्जोप्शन को कहते हैं क्या होता है एक्स वर्ट इस एक्स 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 इस अमाउंट ओफ एड्जॉर्बेड कि कि तने ग्राम आपका एड्जॉर्बेड जैसे कोई गैस है या solute यह हो गया आपका adsorbent ठीक है adsorbent जैसे charcoal हो गया ठीक है कोई solid substance metal हो भी metal की surface जिनके उपर कोई substance आके adsorbent हो सकता है जैसे भी adsorbent में बोलना हूँ क्या gas है आपकी या solute particle adsorbent है हमारे पास charcoal यह भी कोई substance है ठीक है ठीक है तो x is amount of adsorbent what is x x is amount of adsorbent where m is mass of adsorbent ठीक है आपका जो adsorbent है वो एक surface की form में हो सकता है और या powder form में भी हो सकता है वो especially जब powder form में हो ना adsorbent ठीक है तब हम इसको किस में डिल करते हैं mass of adsorbent लेके चलते हैं कि adsorbent का mass कितना है ताकि हम यह बतासके कि कितने adsorbent पे कितना adsorbate adsorb हुआ है यही होता आपका extent of adsorption इस extent of adsorption टर्म से हम isobar isotherm पढ़े है ठीक है अब देखे वे x, y, m कितने adsorbent पे कितना adsorbate adsorb हुआ इसे ही क्या करते है extent of adsorption ठीक है अब इस extent of adsorption पे हम अगर pressure की study गरे और pressure को क्या रख दे constant रख दे तो उसे हम करते है adsorption isobar देखिए इसको हमें गराफ से समझेगे क्या होता है adsorption isobar यहाँ पे है y-axis में extent of adsorption ठीक है x-axis पे ले लिया मैंने क्या वही temperature pressure कर दिया मैंने क्या constant अगर मैं constant pressure पे adsorption की study अगरी करूँ with respect to temperature then this is known as what adsorption isobar now with respect to temperature at constant pressure आपका जो adsorption है वो कैसे depend करता है अब हमें यह पता आना चाहिए कि adsorption का कुन सा टाइप दो प्रकार के adsorption होते हैं पहला क्या भी physical adsorption पहला क्या है physical adsorption हम सबसे पहले संडी करने जाने है इफेक्ट ओफ टेंपरेच्चर ओन physical adsorption at constant pressure ठीक है देखिए भी क्या होता है कुछ ऐसी कर मिलती है क्या मत्तर गोला जैसे जैसे आप temperature को increase करेंगी temperature बढ़ रहा है जो एक्सक्रेंट ओफ जोप्शन होगा क्या होएगा decrease होएगा क्या होएगा यह करो क्या बता रही है वे जैसे जैसे आप temperature को increase करेंगी देखिए आप x-axis में जा रहे है graph को आपको अच्छे study करना आना चाहिए x-axis में क्या increase हो रहा है temperature y-axis में क्या increase हो रहा है adsorption extent of adsorption को adsorption से समझ लीजी ठीक है तो जो आपका adsorption हो रहा है यह उपर की तरफ बढ़ेगा ठीक है और जो आपका temperature है यह आपके right की तरफ बढ़ेगा अब देखिए जैसे जैसे आप temperature को बढ़ा रहे हैं इस point पे मालेज adsorption यह है इस इस यह आप temperature कीज कर रहे है क्या हो रहा है आपका जो adsorption है क्या हो रहा है और स्पेसली फीजीकल अड्जोप्शन जब आप temperature इंक्रीज करते हैं तो फीजीकल अड्जोप्शन क्या हो जास्ता है क्या मतलब इस बात का मालने जीए कोई adsorben पे फीजीकल अड्जोर्ब हो गया अब आप पहले वीडियो से पता कर लेंगे फीजीकल अड्जोप्शन की क्या क्या फूब या है ठीक है इसमें वन्ड़ाल फोर्स अड्रेक्शन से रिटेंशन होता है अड्जोब होता है कोई सबस्टांस दूसरी बात यह मल्टी मोलिक्ल होता है किसरी बात जो आपका फ्रेंड्लिक अड्जोप्शन आइसोथर्म है वो फीजीकल अड्जोप्शन पर यह अपलाई होता है ठीक है ध्यान दीजिएगा क्या भी कोई सबस्थो कोई भी ग्यास मालिया निंगा वी सब्द्रेस पर अड्जोप्शन है यह एक जो थर्मिक प्रोसाई इसके अंदल क्या टैम्परेचर प्रेच्छर क्या हो जाता है इंक्रीज हो जाता है तुरिं डा फीजीकल अड्जोप्शन अब अगर आप temperature को आप बढ़ा देंगे ज्यादा कर देंगे तो यह जो absorption है क्या हो जाएगा कब अब यह जो gas molecule है यह इस metal की surface का अगर आप temperature बढ़ा देंगे तो इससे क्या हो जाएंगे जूर्ट बेजाएंगे उठ जाएंगे इसे हम कहते है क्या क्या होगा क्या होगा तापमान बढ़ाने पर extent of absorption कम हो जाता है किसका physical absorption क्या ध्यान दीजिएगा यह करोब बनेंगे अगर फोर्वार डारेक्शन कोई reaction हो रही है और उसमें क्या रिजिए हीट रिलीज हो रही है ठीक है तो यानिकि प्रोसेस कैसी है एक्जोथर्मी और एक्जोथर्मी प्रोसेस में आपने क्या किया टेंपरेचल बढ़ा दिया तो रियक्षन किसमें जाएगी बैक्वार ड अब एक्षन में जारे तो एक्जोथर्मी प्रोसेस में टेंपरेचर बढ़ाने प्रेक्षन किसमें जाती है बैक्वार डारेक्शन में तो क्या होबा डीस और यही बताता है आपका एड्जोप्शन आइसो थर्म किसके लिए फॉर्फीजिकल एड्शोप्शन ठीक है यह पुछेंगे अपसे बताइए उनके से कौन सा ग्राव फीजिकल एड्जोप्शन को इंडिकेट करता है यह ऐसी करव दिखें कि निवर्स्ट्री प्रोपोस्टन की करव ओके चलिए दूसरी दूसरा बढ़ेंगे इसी में एड्जोप्शन आइसो थर्म क्या है अब देखे प्रोप्शन की को जो भी कंसेप्ट और अज के एक साथ बता दूंगे अब आपकरेंगे बताइए कॉंस्टेंट प्रेसर पे अगर कैमिकल अजोप्शन हो रहा हो तो यह एक्सट और जोप्शन एक्सपाइयर गेश्पेक्ट टेम्परेचर एक्स एक्सीजिस पेंगी अब कैमिकल जोप्शन क्या होता है जिसमें कैमिकल बन बनता है यूमिंग होता है अमांट पो फीट ज्यादा जीज होती है फिजिदी से भी लेकिन इसकी खासबात इसको इनिशियली अजिश्पी नाजिए चुई होती यानि कि अगर आप स्टार्टिंग में टेम्परेच सब्सक्राइब करेंगे तो कुछ ऐसी करूं मिलेगी जब आप केमिकल एड्जॉप्शन की स्टड़ी करेंगे सब्सक्राइब करेंगे तो आपका एक्स्टेंट ऑफ एड्जॉप्शन देख लिए इनकी जो रहना यहां पर मालेंजिए इस पॉइंट पर स्टड़ी करेंगे तो यह क्या है अमांट ओफ शब्स्टांस अड्जोर्ब एक्स बाइंट कितना अड्जोर्ब हुआ कितने अड्जोर्बेंट बढ़ रहा लगाता और टर्पेटर बढ़ाया आपने गरों को मीट कीजिए गराफ की स्टड़ी करने हैं जी इस पॉइंट पर देखिए क्या पहले टर्पेटर से ज्यादा आपमान करने पर इंकीज हो गया आड्जोर्ब्स हां लेकर अगर अब तो इसको एक्टिवेश नर्जी मिल चुकी होगी कैमिकल बॉंड बन चुका कर दिया तो एक्स्टेंट और जोशन क्याम लग जाएगा में डिक्रीज इस पॉइंट तक जैसे फोर एक्जेम्पर देखिए जब तक हम किसी कागज को तिल्ली लगाते हैं तो सरवात्मय में तिल्ली से अमाउंट विट देनी पड़ते हैं माच इसकी तिल्ली से अब एक इस इनर्जी क्या होते हैं मिंदेनी पड़ते हैं किसके अंदर वरी जो चमिकल बन करण रहा है क्या यह सबस्टान यह सब्सटान एजचोर्ब हो रहा है यह अडज़ोर्बेंट पर आप क्या करेंगे ही ट रिलीज हो रही है पहले से अब आप ते अमप्रेचरी निगीज क किसका मालिये जिए मेटल है इस मेटल का तो क्या होगा यह इस बोन्ड को यहां से प्रिमूव करतेगा डिस्टोर्प्शन हो जाएगा कहने का पतलब इध्यान लगाने से क्यों है क्या है मिटल तो तो इंजे क्या है कीज करने पर कैमिकल एड्जोप्शन इनिशिली क्या होता है इसके बार क्या होता है ओ प्रिटन की बिद्रिस्पेंग्ट एक प्रेशर यह कर वने क्यों सनाएगा 45 करव दीदें कि चाहरी आते हैं 4 ओप्षन में आपको यह करव को दिखा दिखा दीद पैचाल लेना इस गर्फ वर केमिकल एड्जोप्शन और यह थाविं क्या हमारा एड्जोप्शन आइसोपार एक एक स्बार्ट अब समझना आपकी प्रेक्टिस पर डिपाएड जितने अच्छे आप इसको प्रेक्टिस करेंगे इसको समझेंगे understanding करेंगे अब उतना ही बैटरी इसको अप्रोच कर पाएंगे एक्जाम में असा है ठीक है अब नेक्स्ट वई हम पढ़ेंगे क्या वट इस एड्जोप्शन आइसोफर्म एड्जोप्शन आइसोफर्म क्या होता है अगर मैं अब टेंप्रेचर को क्या कर द टेंप्रेचर क्या करें पृण स्टैशं कान निए करेंगी जिब्स इफेक्ट ग्र weldा है ओंड सर्फिसय इसके उपर कोई आर्थ हो और हो रही है तर ब्स होला कि अगर आप यहां पर प्रेसर को क्या कर दें इंक्रीज कर दो यह बताना आपको क्या इफ्ट पड़ेगा एड़ोप्शन चलिए इसको समझते हैं अगेन मैं इसके लिए वह यह ग्राफ बना रहा है इस ग्राफ से समझेंगे काफी असान रहता है कि यह एक्स्टेंट और एड़ोप्शन विद रिस्पेक्ट टू प्रेश्चन एक्सेज में प्रेश्चन है वाई एक्सिज में क्या है एक्स्टेंट और एड़ोप्शन अब फिर से हम स्टेटी कर रहे हैं किसकी फीजी कल अगोफ्शन और यह फीजी कल एड़ोप्शन अब फोर एड़ोप्शन आईसोथर्म के लिए बताया था इसे कहते हैं क्या फ्रेंडलिज एड़ोप्शन आईसोथर्म इस पार्टिकुलर एक्वेशन निए कि एक्स्टेंट ऑफ एड़ोप्शन इस इक्वेशन होता है ग्रेट कॉंस्टेंट कॉंस्टेंट इंटू में प्रेसर की पावर बन बाई है यह इनकी बेसिक एक्वेशन थी अगर आप प्रेसर के साथ एक्स्टेंट ऑफ एड़ोप्शन की स्टडी करना चाहते हैं अब जैसे आप फर्दर प्रेसर इंग्रीज करते हैं यह आं तक क्या है डारेक्टली प्रपोस्टेंट एक्स्टेंट और एड़ोप्शन अब फर्दर आप और प्रेसर इंग्रीज करें तो एक्स्टेंट ओफ एड़ोप्शन है वह फ्हाल डारेक्टली की वजाएग आपका थोड़ा कम होता है जैसे आप एक पार्टिकुलर लिमिट के वाद प्रेसर कीज करेंगी तो एक्स्टेंट ओफ डाएगा कम हो जाएगा फैले की अप्रिक्शन ठीक है समझे अभी इसका सिंग्रिक्टली को में लोगों है उसके बाद और प्रेसर इंग्रीज करतें यहां तक इसके बाद आपने प्रेसर बढ़ाते हैं तो लगल प्रे माध्र का मोलक कम प्रेशर यादा कि यहां कि देखना जो किसके लिए है फोर ऑप लो प्रेश्र और प्रेशर कम है यह right awhile a falei डाले प्रेश्रल्टम थीज़सर के अगर प्रेश्र क्या है आगर हई है देखिए एक्स्टेंट और जोप्सन क्या हो गया जितना एड्जोर्ब होना था एड्जोर्बेट वह हो चुका है इससे फाल्ट जोर्ब नहीं होगा अगर आप क्या रिज़ कर रहें फ्रेस्ट हर करो एक सीनिटिकेंस रखती है आपको समझा लग ठीक है देखिए तो यह इना पर अमांट ओफ एड्जोर्बेट पार्टिकुलर अमांट ओफ एड्जोर्बेंट भी क्या हो चुकी है फोल्स्ट यानि की अट हाई प्रेशर क्या हो ज्यादा हो तो एक्स्टेंट ओफ एड्जोप्शन हाई प्रेशर प्रेशर प्रेंड नहीं कर रहें ठीक है यह क दोनों के बीच का इंटर मीडियेट प्रेश्यर कि जब आपका इंट्रेमिडिय प्रेश्यर होगा तो आपका एडजॉर्पशन कम प्रेश्यर पे जो एडजॉर्पशन हो रहा हुए मसे क्या होगा कम पर क्या होगा थोड़ा इन क्या होगा डिग्रीज होगा डिडिग्रीज करें तो इस प्रॉपोर्शनल्टी में इन्पीज नहीं होगा एक्छुली इस णोर्मल इस देस्क डारेकली परपोर्शनलिटी डेरेकली जो प्रोंशनल इस प्रोंशनलिटी के बाद जाब आपका गेन क्लों प्रेशर है अगर आप प्रेशर करते हे तो अडशोप्शन रहे है ध्यायरत मर् दॉस दस से नहीं बढ़ा हूं से नहीं बढ़ा जैसे पहले बढ़ा रेट कम हो गई एड्शॉप्शन की रेट कया हों चुकिए कि इस परोसन में कम हो चुकि इसके पहले वाले मानों भी इसको नाम देते हैं मानि यह वाला जो डायक्टिम प्रेश्र है यह वाला इसको बोल दिया मैंने क्या गई भी वर यह वाला रिजन क्या हो गया अब इस चीज़ कि स्टडी बताईगी खिस ने फ्रेंड्ली स्ट्रेंइड इस इन प्रेंड़ इन हम दिया फ्रेंडल द फ्रेंडली क्या मैं और प्रेंड्ली एड्जोर्प्रिक्ष्न आईयू चलिए लिए इनकल बनाते हैं इन्होंने क्या बोला The extent of adsorption at low pressure is directly proportional to pressure. Pressure की क्या है? Directly proportional. हो गई? यहनी की X by M is equal to k into p पावर 1 थीक है. In region A यह A region की कानी है, थीक है. B में क्या होगा? The X by M Directly proposed निखेंगे निखेंगे? यह क्या कर रहे है क्या extent of adsorption depend कर रहा है कि pressure पर पर डिपेंड नहीं कर रहा हूं इसका मतलब pressure पर डिपेंड नहीं कर रहा हूं तो क्या मैं इसको नहीं सकता हूं प्रेसर की पर कितनी आ रही है या पर डिपेंडेंसी जीरो लोग प्रेसर है पर कितनी आ रही है अब माली जी बीच का प्रेसर हूँ तो क्या होगा एक्सबाइएंट यहीफ सब्सक्राइब क्या यह सब्सक्राइब कर रहे को sto Deep असे वंद्राइब कु annoő उ रहा है है कि इसको में आपेंचे पार किसे में लिए एकन अ-н-ध्राइंवे सब्स्क्राइब कर दो है कि जैसी आपका एक से टिरों हो रहा है खीक है एक से क्या राए जिरू तो बीच में कोई यो कुछ वैल्यू आइस पालो पॉइंट नाइन नेख सकता हूँ पॉइंट देट आगी क्या मैं इसको ए्ट बाइट यह थी for intermediate pressure friendly adsorption isotherm equation यह कुम्मली आपके सकते हूँ, this is friendly adsorption isotherm equation x by m is equal to k into p की पावर 1 by m कि देखिए वही आप लोग साथ की साथ इस बात को समझे जैसे आप pressure को क्या करेंगे increase करेंगे तो कम pressure होगा यहां पर प्रेसर को दिमें दिम इंक्रीज करें लेकि प्रेसर की value क्या हो तो adsorption क्या होगा directly करेंगे जैसे प्रेसर थोड़ा बढ़ाते हैं इंप्रिमेटी प्रेशर होता है प्रेसर ना जगा होता है ना कम होता है को value होती है और मारी जी यहां पर प्रेसर कितना है जी नोट कर लींजिए इसको यह था अब सुनिए इसको समझते हैं इसको समझते हैं इसके उपरा के गैस क्या होगी परी अगर कम प्रेशन भी होगा तो असानी से गैस क्या हो जाएगी अब हम देखेंगे कि अगर लेयर कैसी बनी गैस अब गैस का पार्ट इलमाने जी यहां आ गया इसके उपर तो पहली की बजाए सर्फेस के उपर एड्जोप्शन क्या हो रहा है कि मुल्टी मोनिकुल बन भी है ध्याम से समझें इस बात को देखिए करना कुछ नहीं है सिद्धी सी बात है एक्स बाइयर मीज इकवाट टू के इंटू पी की पार वन बाइयर फिर नीश हो गया एन की वैल्यू क्या होगी एक से चाहता होगी इध्यान रखिए अब राज हम एक्सपरिमेंटर देखते ह कोई से फालत कुछ नहीं कुछनगा हो गया करी आपके इंटरेमेटर प्रेशर पर इंटर्फ पार प्रेक्ष्चिकली एक्सपरिमेंटली अप्लाई होता है ठीक है अब समझना चाहते हैं फर्द तो देख लीजिए क्या कानिया जैसे आप फर्दर सर्फेस अगर फरी होगी प्रेसर कम भी रख रखा है तो असानी से क्या हो जाएगा भी एड्जोंड ये कम टेंप्रिटरी कानिया एड्जोंड प्रेसर बढ़ा रहे हो दी में दी में हो गया अब एक लिए आपकी इड्जोंड हो चुकी है शेज कर रहे हैं तो यह बीच में इस प्राके अच्छोंड हो जाएगा फीच को इसको बेटने प्रेटेन होने के लिए क्या इनके प्रोपोर्स क्या लगेगा कम क्योंगी पहले सीन उन्हें अप्राइट कर लिया अब आपका जो फोर्स है पहले वीडियों देखा यहां वह इंसाइड बल्क की तरफ फोर्स जादा रहता है अब भार खिचने वाले यहां पार्टिकर आ ग अब वापस फर्दर बेठेंगे इस पीव पर अब आप ही लगा लीजिए मालीजिए किसी बस के अंदर सीट खाली है ओओ ओओ अब वहां पर अगर कोई पहले से बेठा हुआ है और संटाइं हम देखा हुआ हम एई दूसरे के उपर ले ले लेते हैं थोड़ी हमें स्पेस मिल जाता है या दोस्त होते हैं असानी से बेठ जाते हैं कि इसी बात अभी तो देखिए सामने वाली की प्रैसर बढ़ जाता है ना समझ रहें लगिन अच्छे से हो पाएगा नहीं आप अच्छे से नहीं बेठ पाएंगे अगर पहले से सीट बुक हो चुगी है तो अब कम्रेट से होगा आप यौट बेठ बाग़ा जाते आप लोग बेठ लेड़ अब देखी अब अगर आप प्रैसर नीज भी करेंगी तो कोई पड़ेगा इतना अब कीचने वाले फोर्स है नहीं तो ऐसी फड़ी पड़ी है यहां पर इसको आम अब दोस्तों में काउंट करेंगे निया बनती रेंगे लिए जो यहां पी है वाला सी निया करेंगे क्या से पर फ्रेंडिक्स अड्योसन आइसो थर्णिंगे यह वल्यू हाइउ प्रैसर पे यह राता है एक्सपरिमेंटिल रॉल्यूंट क्यों हो यह बिए फर्दर प्रैसर थर्ण कीच़ करने पे अड्योसन नहीं होगा ठीक है यही इसकी क्या थी लेंटेशन है ध्यान अखियेग प्रेंडलीज एड्जोप्शन आइसोथन सिंपल एक अंडरस्टेंडिंग फिनमिना है किस बात के लिए कि जब टेम्रेचर कॉंसेंट होता है तो एड्जोप्शन की ये करवाद पहले अड्जोप्शन लाइक इंप्रूपोर्शन होगा फिर थोड़ा कम हो जाएगा उसके ये था वह आपका फ्रेंडलीज एड्जोप्शन आइसोथन अब इसके बाद हम इसकी लोग में केशन देखेंगे और इक नुमेरिकल की स्टेटी करें ठीक है नोट कर लेंची देखिए भी अब जोब फ्रेंडलीज एड्जोप्शन आइसोफरम की मैनिक्रेशन इसको प् इसके ड्जोप्शन आइसज एकुवर्ट गंटू π की पावर मगाइंडलीज एक प्लाइब अप्लाइड इसलोग ओन बोट साइडल नोग ऑड्जोंट इस इकोल टू नोग गंटू पीकिकर नम मेंद जार्पे की क्या है अब लोग्स में वेंडलोग प्लार्टी है क्या इसको मैंने एम बोलिया या लोग A.B कैसे खुलता है लोग A.B कुलता जई लोग A पलस लोग B फर्दर अगर आपके पास यह है लोग A की पावर B कैसे खुलता है B आग्या जाता है इन्टू में लोग A हम इसको उपन कर देते हैं क्या हुआ हमारे पास लोग K पलस वन बाई एन पावर आगे लोग B यहां से नुमेरिकल लगते हैं आप क्या करते हैं एक ग्राफ बना कर देते हैं ऐसे करते हैं लोग X by M Y-axis पे है और आपका प्रेसर है यह X-axis पे और आपको करते देते हैं क्योंच बिल्कुल इस इक्वेशन ओफ लिनियर एक्वेशन एक्वेशन एक लिनियर लाइन की एक्वेशन उत्ती है ना वह ऐसे उत्ती है यहां पर क्या होता है जो वाई है यह एक्वेशन परामेटर वह लिखते है एक्वेशन परामेटर वह एक्वेशन होता है यह मैथमेटिक से आपका सी क्या है यह पर इंटरसेट सी क्या होता है यह वाली वैलू तो यह अगर आपको यह जेदें आपको यह वैल्यू दैट इस वाट लोग के लैट इस इंटरसेट इंटरसेट बोल रहा है ठीक है अब बहुत दर स्लोप क्या होती है अगर इस एक्सीज के पैलल एक्सीज के पैलल में एक लाइन कीज़ दू जहां पर यह कर वाये टूट कर दीए तो यह वाली इसके साथ एक ढ़ान बना दी इस लोग इसको नितना उटा दिया यह वाज लेंगल होता है थिटा और टैनेंट थिटा में इसको क्या करते हैं फ्रेंट निकालते हैं फ्रेंडली एड्जोर्शन आइसो थर्म में अगर मैं आपको लोग एक्स बाइम का ग्राफ देजूं क किसके साथ वो भी लोग पी के साथ एक उप बाइम यह वाटे पैट मी श्लोग में और इंसका और आपका डिपेंड करता है एक्स्पेरिमेंटली एड्जोर्बेट की निच्चर एड्जोर्बेंट की निच्चर ठीक है यहाँ आज़ी ज़नली एनकी ग्रेटर दन वन होती है अबराल जब यह वैल्यू आती ही वन बाई यह आती है यह आपकी 0.1 to 0.5 आती है फूर फीजिकल एड्जोब्षन देट इस फ्रेंडली एड्जोब्षन आईसो तर्भ यहिस किस्टर पूस्ट ठीक अगला टेपरेटर को लेकर ऐसा किस्टर पूस्ट आयथे यह क्लीर हो गया होगा इसको नट कर लिजिए स्कीन जोग लेजिएगा देखिए एक और इस करव प्रेशर के साहरे कि यहाला जुछ है आप T 1 तेमप्रेश्चर में कहा है कि दूसरा ग्रांब अचाहि money अभी हमने वालों सेम यह लें है द्यूरिन बाता है यह जान देचिए दूर्सन अग्रशन और भी किस ऐस्ट elephant कि अब दूरिंग अब इस टेंप्रेचर को मैंने बढ़ा दिया पर इस एड्जॉप्षन फिन्यूमिन आगे लिए क्या है तीटू अलागला टेंप्रेचर में मैंने सेम गैस का एड्र बेचन देखा बताई यांसे क्यों सबस्सें चैक बता इğनim जबना दिये विच ओ फोल्यूइंग टेंप्रेचरीज मोर टीवन टीटू टीट्री टीफोर चार बताईए विडियो पोज कीजिए बताईए एक ही मैं से लिख देथा टीफोर टीफ्री टीटू टीवर क्या इस ताप ताप टेंप्रेचर पहले पताएं फीजिकल अप्सर यहां पर इतना है एक्सेंट और जादा है और ज्यादा एक्सेंट और ज्यादा होगा तो टेंप्रेचर क्या होगा क्योंकि आड्योप्सन इस एक्सेंट और ज्यादा इसका मतलब टीफोर सबसेंट अपमान है क्योंकि इस टाइम पर एड्योष्ण क्या हो रहा है ज्यादा और यह फीजिक अड्योप्शन की कर्व है फ्रेंड्लिस एड्जोप्शन आइसोथां ठीक है यह क्यों सब्सक्राइब क्या है फीजिकल एड्जोप्शन ताप्मान इंपीज करने पे कम होता है अब फ्रेंड्लिस एड्जोप्शन आइसोथर्म फ्रेंड्लिस एड्जोप्शन इक्वेशन का इस्तमाल करते वे एक नुमेरिकल निकार इसको नोट कर लिजिए लिजिए आपका फ्रेंड्लिस एड्जोप्शन iisotherm से क्किला इक्वेशन यह क्यारा है लोग X by M वर्सिज लोग B have intercept point 3 and inclined at 30 यहां पर रेट ओफ एड्जॉप्शन का मतल क्या है एक्स्टेंट ओफ एड्जॉप्शन जैसे क्यों सुनाया थी मुझे तो चुन फ्रेंड्लिट एड्जॉप्शन है इस बात को देख्या लागे इसको देख्या लागे और मुझे पता है एक्स्टेंट ओफ एड्जॉप्शन एक्स बाइड्जॉप्शन एक्सबाइड्लिट की मैंडिक्रियस क्या के पी की पावर वन बाइड्जॉप्शन रखा है इनकलाइड एड्जॉप्शन प्रेश्चर पॉइंट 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 फॉइंट ह इकलो होता है k इंटो p की पावर 1 by m, log अप्लाइए करते हैं, log x by m इकल तो आग इसके log k plus 1 by n इकलो लोग, अब ध्यान से दिखी, inclined at 30 degree मतलब, tangent theta that is equal to log m, is equal to कितना है, tangent 30 degree, कितना होता tangent 30 degree, 1 by root 3, अब इन्होंने inclined at 30 degree दे रखा है, मतलब जो आपकी slope है, 1 by n, इसकी value कितनी दे रखी है, 1 by root 3, इन्होंने रखी है, 1 by root 3, ठीक है, 1 by root 3, होगी, मिलगी है अब इस लोग, लोग कितनी आगे बारे, 1 by root 3, एन्होंने 1 by n के value कितनी होगी, 1 by root 3, इन्होंने रखी है, अगला, intercept, कितना है, intercept, 0.3, यह क्या है, लोग कि क्या होता है, intercept, तो लोग के value कितनी आगे, 0.3, अब बदा ही ने, कितना के, 0.3 के ब्राबर होता है, हमें बता है, लोग जिसका base, 10, 2 हो, किसके राबर होता है, 0.3, 0.3, 0.1, 0, तो भाई यह वह लोगी निया आगे भी आसे, 0.3, ठीक है, हमें, हमसे क्या पुछ रखता है, rate of absorption, extend of absorption, क्या होता है, x by m, ध्यान लिजिएगा, हम क्या करते है, इस equation को देखके है, यह equation में लगानी, नहीं हमें, तो x by m निकालगा है, तो क्या k मिल गया है, p मिल गया है, 1 by n के value मिल गया है, 2, कितना, x by m, rate of absorption, extend of absorption is equal to what, compare करेंगे, तो k के value कितनी आगे, 2, 2 in 2 में, p, pressure कितना है, कितने pressure पुछा है, 0.4, की power कितनी भई, 1 by root, that is not the answer, अब सर, यह तो आपने power में 30 दे रिखा है, आपको पढ़ी असाम power देंगे, कितनी भई, यहाँ पे slope को 30 कि बजाए, angle दे रावं आपको 45 degree, लोग क्यों दी आप दें, वहाँ slope अगर आपको दे दिया, tangent 45 degree, tangent 45 degree कितना होता है, 1, तो slope के वह लिए कितनी भई, 1, अब slope 1 की सासनिकाली, extend of absorption, x by m is equal to 2 in 2 में, 0.4 की power कितना 1, यह उती नहीं slope, 45 degree दे दे गया, ठीक है, यह बहुत देंगे, इसे में फोटे इसे में फोटे इसे में पूटे लेंगे, अगर यह कुछिण तो यहाद है complete हो गया, अगर slope की दे रखी है, 35 degree दे तो निकाल दे जी कितना हो गया, rate or adjustment कितना जाएगा जाएगा, 0.8, x tend of absorption कितना जाएगा, 0.8, ठीक है, मालने जी यह भी ग्राम में और यह भी ग्राम में तो unit less, that is the question, यह चीज़े आपको दे, ऐसे आपका friendly adjustment का किस्वन आता है, ठीक है, आप सो कुछे ना extend of absorption, तो x, y, n कुझा ना, ठीक है, देखे भी, वीडियो फोटे लंबी हो रही है, पर अगर conceptually आप इसको समझना चाते हैं, तो that is necessary, ठीक है, वीडियो का लास्ट में में आपको एक ही पेज पे बोर्ड इस पूरे complete बोर्ड पे complete information इस वीडियो की दे दुआ, ठीक है, चलिए वई, अब हम स्टटी करेंगे, आदे, लेंद्मियर एड्जोप्शन आइसोथर्म के लिए अप्लाई होता है, वह लार्ज हाई प्रेसर पह अपलेकेबल नहीं होता है, ठीक है, लेंडियर ने इस चीज को इस लिमिटेशन के दूश पडूर्ड क्या होता है ऑचिस पेज़ें, लेंगवियर ने जो आपका अड्जोप्शन आइसो थरंब यह बोथ केमिकल और विजीकल दोनों आड्जोप्शन के लिए बता दिया ठीक है अब आपोडिन ज्राइट एक्साइंड और एक्सेंड ओप्षा डाइज गायम इस इक्वल टू एपी गायमें वन प्लस बीडिटी यही एक्रेशन की इसकी लेंड एड्जोप्षा अइसलों इन्हों ने जो कॉंसं टेमिरेचर पे तिर हम पक्रेशर की इंपने एक्यों कि यह систем है यह थापका लेंग मीयर एड्जोप्शन अईाइसोथर्म इक्वेशन ठीक है लेंग मेर एड्जोप्शन आइसोथर्म इवेशन प्रेशर हाइब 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 प्रेशर अगर ज्यादा होगा तो सुचिए कि जो वन है यह इस ट्रक ट्रक को तो आप इस वन को क्या करते है तो आप इस वन को क्या ने तो वर्ण क्या होगा व्यक्राइब करते हैं एड्जोर्बेट पे और एड्जोर बैट ठीक है तो यह अपका एक्स्टेंट ऑफ एड्जोर्प्शन और किस पर पर लए नेचर ओफ एड्जोर्बेट एंड नेचर ओफ एड्जोर्बेट पे ठीक है एक लोग प्रेशर की बादली यह क्यों सब्सक्राइब है यह हाई प्रेशर लेंग्मियर एड्जोर्प्शन आइसोथ्रम के साब से एक्स्टेंट ऑफ एड्जोर्प्रेशर क्या होगा एपी भाई क्या होगा हुगा गाता है यहां पे देख है आपका बीपी ग्रेटर घ्र जैन वन है तो आप वन को नेचाद अब अगर आपका बीट की प्रेसर कम है तो इसकी वैलू लाइस से आ क्यों हुग्प्र इसको नचरत दें कर दीजी चाया है एपी एंक diva 2008 लेखर दिया क्या जो aja Japanese पैय क्या हे एका मैं तो आपका इस लिए जो एक्सपरिमेंटली क्रेक्ट हो रही थी जब हमने एक्सपरिमेंटली क्रेक्ट हो रही थी इक्सपरिमेंटली जादा बैट रही है किसमें लेंग्वियर एड्जोर्शन आइसोथ्रम से एक्सपरिमेंटली जादा बैट रही है यह इक्वेशन और इसको भी आप मैथमेटिक दिखा सकते हैं कैसे क्या करेंगे अगर इसको भी इसकी बनाना चाहें कैसे बढ़ाएंगे दुनों को प्रत दीजिए इसको लिनियर एक्वेशन की फूम में लेक्वेशन एक स्टेट लाइन एक्वेशन आपके पास एक कोई प्लस प्लस आप अने एकले अकले इसको माशन मस करते हैं एक्वेश है जो जोस्क्वेशन कंव्याचवेशन कारते का यह बेंट्र पी के साथ x-axis पे क्या बनाती है equation क्या m into x ये क्या बनाती है प्रस्टी बनी क्या करेंगे एक गराब बनाते तोटा दिखा रहा हमने किसके साथ साथ m by x के साथ y-axis पे x-axis पे 1 by P के साथ इंट्रसेट क्या जाएगा था बी बाई में ए स्लोग क्या जाएगी स्लोग क्या जाएगी वन बाई थीटा टेंजिन थीटा कितना जाएगा तो हमने कुछ गैसिस के लिए प्रोड़ के देखा नाइट हो देने के लिए हाइड अध्योप्सन आएवर्यश लैंडमियर अध्योप्सन आइसोथरम से यह इसकी आईसोथरम एक्विश्ट्र गास्विश्ट्र इधान दीति यह अने इस पैसलिक इसके इसनिवेगा स्टहुप्सन प्रप्लाई कर सकते हैं दोनों वनों एडाता तो किसको भी फैंड्विच को भी और लगाई कैसे कुछ ने करना प्रेस्ट की लिए वह एक्स भाई एक वाई एक्स भाई एक्स भाई एक्स भाई में वन प्लस पीजिंगा लापी दूनों के दुनों एड्जोप्शन आइसोथर्म आपके सुल्यूशन के लिए काफी बैट है सुल्यूशन की बात करें तब आप क्याले लेना तो यह था वही इफेक्ट ओफ प्रेश्यर ओन एड्जोप्शन चोह हमने एट कॉंस्टेंट टेम्टेशन बताया है किसकी हल्प से फ्रेंड्लिक्स अड्जोप्शन आइसोथर्म से अधिमें इस वीडियो में इनको समराइज करता हूं उससे पहले हम देख लेते हैं क्या एप्लिकेशन ओफ एड्जोप्शन मस्त रही है अच्छे से बनाएए अभी समराइज करना है इनको ठीक है वह अलसके इंसूट लेना यह भी साच मे प्रैक्टिस कीजिए अच्छा से हमें एक से लिए एक बात देखनें जी जो आपका एक्स बाइए एम है इस इकोल टू के इंटू पी की पावर बाइटें किसके लिए गैस के लिए यही फ्रेंडिक एड्जोप्शन आइसोथर्म एक्स बाइएम इस बूप के इंटू सी क अब ध्याने जिए जब आपने यह निकाला क्या समझ में है द्याने लाइंगलिए एड्जोप्शन आइसोथेम का इंट की एक मेर विए एस बीज़प्शन आइसोथर्म ह। यह ज्याहदा एक्सेरिमेंट ली अप्रेमेटली है अब हम देखेंगे application of adsorption लीजेवे यह है आपकी application of adsorption कि adsorption का कहां कहां use होता है देखिए पहला in gas mask क्या आज कल भी हम करोनाइटाम में mask लगा रहे हैं वह gas mask क्या होते हैं माले से खहीं पर poisonous gas लीजो रही है ठीक है तो gas mask में हम क्या रखते है एड्जोर्मेंट रखते हैं जैसे gases poisonous यहां contact में मास्क के आगा आईगी यहीं पर क्या हो जाएंगी अधर नहीं तो एक बैटर एप्लिकेशन है हमार लिए खुड़नावार्यस आगा रहा है तो मास्क में रहे तो यह रहे जाए प्लेले लेर में रुप जाएंगा थिक है सेटिंड क्या है एक एक्निकेशन इन क्लेरिफिकेशन ओव सुगर ठीक है ठीक है ठीक है तो सुगर में देखे सुगर वुक्र वाइड देखिए नहीं बिल्कुल वायड होती है अगर इसमें रंग परंग यहो तो रंग सो जाए तो इस आघा चाहे मनाते से में क्या करते हैं हो फिर उलता है मैं जो जो कलर्स होता है यह क्लारिफाइं सबस्कोर सब्सक्राइब तो क्रोमेटोग्राफिक अनलाइस को अगर हमें डिफेंट करना है या पोजे के अंदर पिग्मेंट्स होते है जल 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 ऑता जाएगा वो सब्स्टान्स अमलग करते हैं ऐसे मालजिक आपको गैसिज को इसापईट करना है तो आप गुल चालर्स सब्सक्राइब जाएगी जो आपकर देगा अब यह जल्दी कपड़ाओं साफ कर देगा अब इस वोटर में कपड़ें अच्छे से साफ़ोन है वो ज्यादा वेस्ट नियों इस से परेट नहीं कर दो जो जल्दी को जाए इसके बाद दूसरी जाए उसके बाद दूसरी जाए उसको पहले लगो जाए उसको पहले सप्रेट कर लेंगे उसके बाद तुसरी को तुसरी को मिक्चर उप गैसिज में आपको देदू किसकी हल्प से सब्रेट कर सकते हैं असानी से विद्धान को एड्जोर्ब से अलग चार्कोल के उपरी हमने गया से इसको क्या अलग लग देट से एड्जोर्ब होगी हाप उनको अलग से अगले देचे भी फ्रोल फ्लोरेटेशन फ्रोसेस में में चिर्णान के इस्तों थुल्पाइटेशन ऊंग्ण करीप गोजाता है फ्रोफ complaining को बढर देद कीई हो ज ti तो इंसके क्रोंच बढ़ बना पाता है इस के क्या अब वोटर। ने संजा है कोज बना बना पाता है थिक है पिबी इससानी से खुट मुलेता है अलग बचाता है ओनद आपेसी तो एक चोप ठीक है नेस्ट वोटर गंजिन कोफे अची टेक निक वह दे जहां पे गरम वो जगह जहां गरम वोटर जल्जाद जादा होट है जहां वोटर जो है जल्दी सूप जाता है क्या करें वोटर की उपर इक स्थीलिक ऐसेल ऐसरे डीक अश्यार चींशाल जाएं बिची नहीं होगा इसके जर्म्स को उन्हें नहीं होगा इसके पर इसके पर जर्म्स को क्या जर्ट कर लेंगे इसको मार देगे ए इसको हो भी हित्रोज़नियस क्या द्योरी हो जिसमें मैं लोग यह आपके लिक्विड है इसे कहते हैं इसे कहते हैं है यह इसे कहते हैं हुआ है सब्सक्राइब करना है तो इस तरीके से हमारे सब्सक्राइब करना है तो इस तरीके से सब्सक्राइब करना है अब हम क्या करेंगे फ्रेंड लेंड मेर वाले को एक साथ लिखेंगे ठीक है इसी बेश बोजाएगा ठीक है लूँ वई है हमने लिया बड़ा सब्सक्राइब हम पढ़ रहे है क्या फ्रेंड लिज एड्जोप्शन आइसोथर्म फीजिकल के लिए अपलाई होता है एक्स्टेंट ओफ एड्जोप्शन इकोवल टू के इंटू बी की पावर बाई एंड की वैलू बेटे देन वन होगी वन बाई एं की वैलू नीरली पॉइंट वन से पॉइंट मिरते हैं थ्माय कि cowardly नीजिकंट के लिए करोव्वंती है कि ये क्या है आपके अज आश्राइशोबार यह आशे आशोचम fracture के लिए एक्स बार के साथ फी जीजिगल अप्शन यह है एक्स बाएनट हिसको लोग दंध में लिख सकते हम लोग एक्स बाई इस इकोल टू लोग के इंटरसेप्ट होगा प्लस बाइए लोग बेस्ट नभी साहे साहे हो गया फ्रेंड ले अध्योशन आई मैं अचों इतना सबुश्ट होई इसकी क्योशन इसकी क्योशन में बन जाए यह क्या बन जाएगा लोगती फिन्नेस हो गया भी फ्रेंड्ली चैनल इसे फर्विस से फालतु क्या था ये फीजी गर्ट जोशन के लिए अपला ही होता है तो कि यह थीज़ते हैं टीटू को क्या करवा सकता है टीटू को क्या करवा सकता है तो टेम्रेटरी क्या होगा का एक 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 बात करते हैं लेंग नीयर अजोसन आइस फरव की दुनों बेपली के बना होता है फीजिकल पे और है केमिकल बीजातरम केमिकल के लिए अप्लाइ करते हैं कि देखिए क्या होती केशन एक सेंट और जोसन इस इकोल टुवाट एपी बाइव प्लस बीपी होगे आपका और यह आपका ज्यादा बेंटर ने किसकी प्रिक्षा किसकी प्रिक्षा इससे आप एंडिस को भी खोश कर सकते हैं आई प्रेशर पर यहीं प्रेशर क्या होगा है यह होगा आकरने यह ऑण करने सब्सक्रा अब आप आप जो अएंसों माहले लेक्टेल लिए सिल्टोन के लिए प्रेंड इड्रोप्शन के लिए इसको लगाइए लेंग्मियर के एक्षपाइए अग्स वाइए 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 वह लॉड़ाइशन की जगे आपको का इस्तमाज करना तो क्या करें करें कि इस्तिमाल कर लें तो सुलूशन से एड़ेशन की स्टिटी हो जाएगी विल्कुल और सुलूशन के लिए तो काफी अच्छे से अपलाई होता है कौन एड़ेशोप साथ तो अगर अगर आपको बाते आती है तो ये विडियो कंप्लील हो जाती है मजिन का सिगनिफिकेंज समझ लिजी तो अच्छे से बढ़िए अगर आपको इस विडियो से कुछ जांकरे मिली है तो इस विडियो को लाइक कीजिए सेर भी कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मस्त रहिए अच्छे से पढ़िए all the very very best जैंब